चलिए आज बनाते हैं स्पेशल लंच थाली। ये थाली हमारे घर में सबकी फेवरेट है और आज संडे है तो मैंने सोचा चलो आज ही बना देते हैं। तो यहाँ पे मैं लेकर आ गई हूँ दूध। यहाँ पे दूध मैंने एक लीटर लिया है और एक बड़ी सी मैंने पतीली ले ली है। चलिए अब पतीली में हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि दूध नीचे से चिपके नहीं। तो आज मैं क्या बना रही हूँ वो तो मैंने आपको बताया ही नहीं। आज मैं बना रही हूँ फ्रूट सलाद। ये फ्रूट कस्टर्ड के जैसे ही बनता है, लेकिन फ्रूट कस्टर्ड में जो कस्टर्ड पाउडर है वो थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, इसी वजह से वो थोड़ा सा ठीक होता है। और ये फ्रूट सलाद जो हम बना रहे हैं वो थोड़ा सा लिक्विड ही होता है। तो चलिए यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध ले लिया है पतीली में और अब थोड़ा सा दूध मैं निकालूँगी एक कटोरी में। तो यहाँ पे मैंने तकरीबन दो कड़ची भर के दूध ले लिया है, साइड में निकाल लिया है और अब ले लेंगे कस्टर्ड पाउडर। तो यहाँ पे कस्टर्ड पाउडर हमें कितना चाहिए आप ध्यान से देखिएगा। हमने यहाँ पे एक लीटर दूध लिया है तो सामने हमें दो टेबलस्पून भर के कस्टर्ड पाउडर चाहिए। दो टेबलस्पून कस्टर्ड पाउडर एक लीटर दूध के लिए एकदम परफेक्ट मेजरमेंट है। अगर आप 500 ग्राम दूध से बना रहे हो तो वन टेबलस्पून कस्टर्ड पाउडर लीजिएगा। चलिए, अब मैंने कस्टर्ड पाउडर को दूध में घोल लिया है, जो दूध हमने बाहर निकाल के रखा था। और अब गैस की फ्लेम मैंने ऑन कर दी है, दूध मैंने गर्म करने के लिए रख दिया है। दूध में अच्छे से उबाल आ जाए, उसके बाद ही इसके अंदर हम कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे। तब तक पूरी के लिए आटा गूंथ लेते हैं। तो यहाँ पे पूरी बनाने के लिए मैंने तीन कटोरी भर के बारीक वाला गेहूँ का आटा लिया है, जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। और अब इसके अंदर ऐड करेंगे एक कटोरी भर के गेहूँ का दरदरा आटा, जिससे हम भाखरी बनाते हैं। तो गुजराती जो होंगे उनको पता होगा कि भाखरी का आटा कैसा होता है। तो ये देखिए, इस तरह का गेहूँ का दरदरा आटा हमें लेना है। ये आटा ऐड करने से पूरियाँ ज़्यादा ऑयली नहीं बनती है। अगर आप चाहो तो सिर्फ बारीक वाला आटा भी ले सकते हो, लेकिन उसकी वजह से पूरियाँ थोड़ी सी ऑयली बनेगी। तो मैं हमेशा थोड़ा सा दरदरा आटा ज़रूर ऐड करती हूँ ताकि पूरियाँ ज़्यादा ऑयली ना बने। चलिए अब आटे के अंदर थोड़ा सा नमक और चार से पाँच चम्मच जितना हम ऑयल डाल देंगे। यहाँ पे हमारा दूध भी अच्छे से उबल गया है तो इसके अंदर ऐड कर देते हैं कस्टर्ड पाउडर। तो दूध अच्छे से उबल जाए उसके बाद ही कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे ताकि जो कस्टर्ड पाउडर है वो नीचे से चिपक ना जाए। और पहले से ही आप अगर कस्टर्ड पाउडर इसके अंदर ऐड कर दोगे तो आपको कंटिन्यूसली इसे चलाना पड़ेगा। तो एक उबाल आने के बाद ही हम कस्टर्ड पाउडर ऐड करेंगे और तुरंत ही इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि कस्टर्ड पाउडर के लम्स ना बन जाए। तो यहाँ पे दूध के अंदर कस्टर्ड पाउडर अच्छे से मिक्स हो गया है और अब इसके अंदर ऐड कर देते हैं चीनी। तो चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हो, कितना आपको मीठा पसंद है उसके हिसाब से ले सकते हो। लेकिन यहाँ पे हाफ कप यानी कि आधा कप चीनी एकदम परफेक्ट मेजरमेंट है। अगर आप ये मेजरमेंट फॉलो करोगे तो आपका जो फ्रूट सलाद है वो एकदम परफेक्ट स्वीटनेस वाला बनेगा। चलिए अब यहाँ पे फ्रूट सलाद को एकदम लो फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए हम उबलने के लिए छोड़ देते हैं ताकि चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए। तब तक हम गूंथ लेते हैं पूरी के लिए आटा। तो यहाँ पे मैंने ऑयल और जो नमक डाला था उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और इस तरह आटे को मुट्ठी में लेके हम दबाएंगे तो मुट्ठी का शेप ले लेगा आटा। तो समझ लेना है हमारा ऑयल एकदम परफेक्ट है। अगर आटा बिखर जाए तो इसके अंदर थोड़ा सा ऑयल हम और ऐड करेंगे।
चलिए अब थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके हम आटा गूंथ लेते हैं। तो यहाँ पे हमें एकदम हार्ड आटा भी नहीं गूंथना है और एकदम सॉफ्ट भी नहीं गूंथना है। पराठे के जैसा आटा हमें यहाँ पे गूंथ के तैयार कर लेना है। तो आप देख सकते हो कि किस तरह का आटा मैंने गूंथा है, इतना सॉफ्ट आटा हमारा होना चाहिए। तो यहाँ पे आटा गूंथ के हमारा एकदम रेडी है। तो इसे निकाल लेते हैं एक अलग से बोल में और इसके ऊपर एक कॉटन का कपड़ा ढककर हम रख देंगे साइड में। यहाँ पे फ्रूट सलाद को देख लेते हैं। तो चीनी एकदम अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो अब गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर लेंगे। और अब जिसके अंदर मैंने आटा गूंथा था वही बर्तन मैंने ले लिया है और उसके अंदर मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है। और ये जो फ्रूट सलाद वाली पतीली है उसे मैंने रख दिया है पानी में। आज मुझे थोड़ी जल्दी थी, इसीलिए मैंने इसे इस तरह ठंडा करने के लिए रख दिया है, क्योंकि आज संडे है, सब घर पर है। खास करके रुद्र को बहुत ही भूख लगी है, वो कब से किचन में इधर उधर घूम रहा है, बोल रहा है मम्मी कितनी देर है, कब खाना बनेगा। तो उसी वजह से मैंने इस तरह फटाफट से उसे ठंडा कर लिया है। तो अगर आपको भी मेरी तरह जल्दी है तो आप भी इस तरह इसे फटाफट से ठंडा कर सकते हो। तो चलिए अब छील लेते हैं आलू, क्योंकि आज हम बनाएंगे आलू की भाजी। सूखी भाजी बनाएंगे इसके साथ, क्योंकि पूरी और फ्रूट सलाद के साथ आलू की सूखी भाजी बहुत ही अच्छी लगती है।
ફર્સ્ટ ટાઈમ નહીં, સોરી, ફ્રૂટ સલાડ બનાવું. ખાવાનું છે ફ્રૂટ સલાડ, પૂરી અને બટેકાનું ના વાગી જાય.
तो सुना ना आपने, रुद्र को बहुत ही भूख लगी है, इसीलिए बार बार आके पूछ रहा है कि क्या बना रही हो, कितनी देर लगेगी। तो चलिए फटाफट से हम बना लेते हैं आलू की भाजी। तो यहाँ पे आलू को पहले मैंने छील लिया है और इसे इस तरह बड़े बड़े टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है। आप आलू को बॉईल करके भी ले सकते हो, मतलब कि आलू को कुकर में बॉईल करके उसे पीसेस कट करके भी ले सकते हो, लेकिन मैं मोस्टली इस तरह कट करके लेती हूँ, क्योंकि इस तरह क्या होता है ना कि ये जो आलू के पीसेस है वो एकदम इस तरह के साबुत रहते हैं, एकदम गल नहीं जाते हैं। कई बार क्या होता है कि सीटी एक आधी ज़्यादा लग गई तो आलू ज़्यादा पक जाते हैं, तो अच्छे से वो कट नहीं होते। और यहाँ पे मुझे देर भी हो रही है और मुझे लाइटर भी नहीं मिल रहा है। तो आपके साथ भी क्या ऐसा होता है कि देर हो रही है और हड़बड़ी में हमें कुछ मिलता भी नहीं है। तो फाइनली मुझे लाइटर मिल गया है। तो आलू को मैंने बॉईल करने के लिए रख दिया है। तो आलू को बॉईल होने में तकरीबन पाँच से दस मिनट लगेंगे। चलिए यहाँ पे हमारा जो फ्रूट सलाद है वो भी रूम टेम्परेचर पे आ गया है, तो उसे मैंने रख दिया है फ्रीज़र में फटाफट से ठंडा हो जाए होने के लिए। और अब यहाँ पे हम बना रहे हैं फ्रूट सलाद। तो इसमें चाहिए बहुत सारे फ्रूट्स। तो यहाँ पे मेरे पास है अनार, चीकू है और सेब है। इसके अंदर आप केला भी डाल सकते हो, लेकिन मेरे घर में सबको केला नहीं पसंद है तो मैं इसे अवॉइड कर रही हूँ। तो आपके पास जो भी फ्रूट्स हैं वो आप ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने अनार के दाने निकाल लिए हैं, मैंने यहाँ पे सेब को अच्छे से छील लिया है और इसके छोटे छोटे पीसेस कर लिए हैं। और चीकू को भी हम इसी तरह छील के छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। चलिए सारे फ्रूट्स हमारे एकदम रेडी हैं, तो उसे अभी रख देते हैं फ्रिज में ताकि वो एकदम काले ना पड़ जाए, क्योंकि जो सेब है वो फटाफट से काला हो जाता है, तो उसे फ्रिज में रख देते हैं। यहाँ पे हमारे आलू भी अच्छे से बॉईल हो गए हैं, तो अब इसका एक्स्ट्रा जो पानी है वो निकाल लेते हैं। और अब यहाँ पे मेरे पास जो पतीली है जिसके अंदर मैंने आलू को बॉईल किया था वो नॉनस्टिक है, तो उसके अंदर ही मैं आलू को छोक लगा दूंगी। तो आलू को मैंने निकाल लिया है वापस से एक बर्तन में, और अब ये जो बर्तन है उसके अंदर डाल देंगे तीन से चार चम्मच तेल।
और तेल गर्म होते ही उसमें डाल देंगे ज़ीरा। ज़ीरा फूट जाए उसके बाद डाल देंगे हींग, कड़ी पत्ता और थोड़ी सी हम डाल देंगे हल्दी। हल्दी अभी डालने से कलर बहुत ही बढ़िया आएगा इसके अंदर। और अब टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देंगे नमक, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला। और अब इसे मिक्स कर लेंगे। ये आलू की भाजी एकदम सिंपल मैंने बनाई है। ये सिंपल होते हुए भी टेस्ट में बहुत ही बढ़िया लगती है। चलिए अब लास्ट में आधे नींबू का रस इसके अंदर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये लीजिए आलू की भाजी हमारी फटाफट से बन के रेडी है। अब इसे रख देते हैं साइड में। और अब मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और उसके अंदर डाल दिया है तेल, क्योंकि अब हम बना लेंगे पूड़ियाँ, क्योंकि सब सब कुछ बन के रेडी है, अब खाली पूरियाँ बाकी हैं। तो यहाँ पे पूड़ी का आटा अच्छे से रेडी हो चुका है। अब इसमें से हम थोड़ी सी लोइयाँ निकाल लेंगे। तो आप जितनी बड़ी पूरी बनाते हैं उतनी आप लोइयाँ निकाल लें। हम इस तरह की छोटी छोटी पूरियाँ बनाते हैं गुजरात में। तो मैंने छोटी छोटी लोइयाँ निकाल ली हैं। चलिए अब इससे बना लेते हैं पूरी। तो इस तरह हमें एक लोई रेडी कर लेनी है और उसे बेल लेना है। पूरी को हम एकदम पतला नहीं बनाएंगे और बहुत मोटा भी नहीं बनाएंगे, मीडियम उसे बेल लेंगे। तो आप देख सकते हो कि इतना मीडियम हमें उसे बेल लेना है। तो सारी पूरियाँ हम इस तरह बेल के रेडी कर लेंगे। इसे हमें बैचेस में रेडी करना है, क्योंकि सारी पूरियाँ एक साथ बेल के रेडी कर लोगे तो पूरियाँ सूख जाएंगी, तो अच्छे से फूलेंगी नहीं। तो थोड़ी थोड़ी पूरियाँ हम बेलेंगे और उसे फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह हमें उसे फ्राई कर लेना है। तेल हमारा अच्छे से गर्म होना चाहिए। मीडियम टू हाई फ्लेम पे हमें इसे फ्राई करना है। फ्लेम एकदम लो होगी तो भी पूरी अच्छे से नहीं फूलेगी और ऑयली ऑयली बनेगी। तो तेल का टेम्परेचर हमें खास ध्यान रखना है यहाँ पे। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पे मैंने इसे फ्राई कर लिया है। तो आप देख सकते हो कि हमारी पूरियाँ एकदम रेडी है। देखने में कितनी बढ़िया लग रही है और ऑयल फ्री है, मतलब कि ऑयल फ्री तो नहीं बोल सकते, लेकिन लेस ऑयल वाली पूरियाँ हमारी बनके रेडी है, क्योंकि इसके अंदर हमने जो दरदरा आटा लिया था उसकी वजह से ये ज़्यादा तेल नहीं पिएगी। और एक बात कि अगर पूरी बेलते समय पूरी चकले और बेलन पे चिपक रही है तो चकले और बेलन पे थोड़ा सा ऑयल लगा ले, ऐसा करने से पूरी बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। तो चलिए यहाँ पे सारी पूरियाँ मैंने रेडी कर ली हैं फ्राई करके। चलिए अब लगा लेते हैं फटाफट से थाली। तो यहाँ पे मैंने भाजी सर्व कर ली है, कटोरी में मैंने थोड़ा सा फ्रूट डाल दिया है और ऊपर से डाल दिया है फ्रूट सलाद। यहाँ पे मैंने कोपरा पाक भी सर्व किया है, इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी शेयर की हुई है, अगर आप चाहो तो देख सकते हो। तो थाली हमारी एकदम रेडी है, चालो बद्दा टूटी पड़ो। तो आपको आज की ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करना। चलिए मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्ण।